हेलो एवरीवन वेलकम टू लॉजिक पार्ट शाला चैनल आज की वीडियो का हमारा टॉपिक है मंतली करेंट अफेर्स तो फेंट्स आज हम करेंगे सेप्टंबर 2022 के मंतली करेंट अफेर्स की इंपॉर्टेंट क्वेस्टिन्स और आज के सेशन में हम कवर करेंगे जितनी भ आपकी जो जितने भी अवर्ट हुए हैं उन सभी को कवर कर लिया है अगर आपने वह वीडियो नहीं देखिए तो डिस्क्रिप्शन में लिंक बिल जाएगा आदरवाइस आप मंतली करेंट अफेर्स के जो प्लेलिस्ट उसे भी चेक कर सकते हैं तो चले फिस इंपॉर्ट नहीं देखिए what is the rank of India in the UNDP Human Development Index 2021 जिसने अभी हाली में September में ये release हुई थी तो Human Development Index में भारत की अगर रेंकी बात करें तो भारत इसमें 132 प्लेस पे रहा अब हमें ये भी ध्यान रटना है कि टॉप प्लेस पे कौनसी देश रहा है तो Switzerland जो है इसमें पहली position पे रहा अगर ह चाइना रहा इसमें 79 प्लेस पे बागनादेश की जो position रही 129 गोटान जो है वो 127 प्लेस पे रहा तो अगर हम देखें बाकी कंट्रीस में तो काफी अच्छा परफॉर्म रहा है अगर हम इंडिया की बात करें तो काफी इंडिया जो है वो इस इंडेक्स में डाउन पोजि 2021 तो इसमें भारत रहा तीसरे स्थान पे और टॉप प्लेस पे रही चाइना इंडिया ब्रेंडिंग इन वर्ड कॉम्पेटिटिवनेस इंडेक्स तो इसमें बारत की जो रैंक रही वो थी 37 प्लेस और टॉप प्लेस पे है डिनमार्क वर्ड एकोनॉमिक फोरम की ट्रेवल ट्यूरिस्म डेवलपमेंट इंडेक्स में इंडिया की जो रैंक रही वो 54 और इसमें टॉप प्लेस पे है जापान, यूएस और स्पीन तो जितने भी फ्रेंड्स आपके इंडेक्स रैंकिंग्स आई है वो आपके एक्जाम पॉइंट वी से काफी इंपॉर्टेंट है न प्रधान मंत्री टीवी मुक्त भारत अभियान को जो है लॉंच किया है और ये पोर्टल जो है वो एक तरीके का मंच है जो भी पेशेंट्स हैं जो टीवी का ट्रीटमेंट ले रही हैं उनको एक तरीके से उनको सपोर्ट करने के लिए उनको सहायता प्रदान करने के लिए एक मंच प्रदान करने का ये एक पोर्टल है नेक्ट कोशन है और स्ट्रीट इन दी कैनेडियन सिटी ओप मरकम इस नेमड आफ्टर विच इंडियन मुजीशियन तो कैनेडा में शहर है मरकम जहां पर स्ट्रीट का नाम जो है किस भार्ट ये संगीतकार के नाम पर रखा गया है तो फेंट्स उनका नाम है A.R. रहमान उनके नाम पर स्ट्रीट का नाम रखा गया है याद रखेंगे A.R. रहमान को 2010 में इंडियन गवर्मेंट के द्वारा पद्म भूशन से सम्मानित किया गया था जो कि हमारे देश का तीसरा हाइस्ट सिविलियन अवोर्ड है बात क इस और नो रहत ता यह स्ट्रीटेंड अस में करेक्ट आंसर और चात्रों के लिए भारत का बेल्ड स्कूल है वोis न्यारे नए लॉक्त किवेंट किया है तो इस तुदेंट जो है वो किसी भी देखे country में कहीं से भी हो वो यहां पर admission लेने के लिए eligible होंगे यह school 9th से 12th तक का होगा और Delhi model जो virtual school है इसके लिए जो है आविदन के प्रक्रिया भी शुरू हो गई थी और classes बिल्कुल online होंगी lectures recorded जो है वो online mode में provide किये जाएंगे next is India's first vaccine against Dash will be launched on 1st September तो किसके खिलाफ इंडिया की जो पहली vaccine है से launch किया गया सही answer है cervical cancer के against में जो vaccine है जो है अभी हाली में friends India government के त्वारा जो है से launch किया कहता और जो union minister है हमारे state science technology के जितेंदर Singh उन्होंने जो है इसे launch किया है अगला question है ministry of women and child development is celebrating the dash राश्तिय पोशन महा 2022 across the nation from 1st till 30th September तो देशपर में कौन सा जो है राश्तिय पोशन महा मनाया गया तो सही answer हो जाएगा फिफ्थ जो है पोशन महा celebrate किया गया है और पोशन महा के शुरवाद जो हुई थी देखिए पोशन अभियान के तहती से मनाया जाता है और पोशन अभियान के शुरवाद 2018 में राजिस्तान से की गई थी इस पार जो इसमें पोशन महा का जो फोकस किया गया है वो है महिला और स्वास्तिय और बच्चा और सिक्षा नेक्स रिस इंडियन रेलवे हैव सेट अप डैश मशीन्स अट मुंबई स्टेशन्स तो कनवर्ट वाटर वेपर इंदी एर इंटो पोटेबल वाटर तो हमें बताने कि उन मशीन्स का क्या नाम है जो कि इंडियन रेलवे के द्वारा मुंबई स्टेशन्स पे सेट अप किया गया है तो उनका नाम रखा गया है मेग दूद यह जो मशीन्स हैं यह क्या करेंगी देखें यह इसमें टेक्नलोजी है जो कि वाटर वेपर को जो पो होता है उसी पीने योगे पानी में बदलने के लिए इस टेक्नलोजी को यूज किया जाएगा इंडियन रेलवे के बात करें तो फ्रेंट्स इसकी स्थापना 1836 में होई हिटक्वाटर जो है वो न्यू डेली में है और प्रेजेंट टाइम में जो रेलवे मिनिस्टर है उनका नाम है अश्विनी वैश्णोम। को जॉइन किया और इसमें चाइना भी जो है उसने पार्टिसिपेट किया था अगला कुश्चन है वोटी से रैंक आफ इंडिया इंटो टाउसन ट्वेंटी टो ग्लोबल क्रिप्टो अडॉप्शन इंडेक्स तो भारत के इसमें रैंक कौन सी रही है सही आंसर है फोट भार बारत चोथे नमबर पे पहुंचके और व्यतनाम इसमें पहले नमबर पे ही है उचिंट कंपनी has signed in MU 0C a subsidiary of renewal energy company green to make green hydrogen in इंडिया कौन सी कंपनी ने 0C के साथ मेंग MU sign किया है तो कंपनी है पोस्त को steel company और किसले किया गया है कि भारत में जो green hydrogen है उसे बनाने के लिए amusine हुआ है यह पार्टेश है भारत में renewal energy के production के जितनी भी opportunities होंगी उसको explore करेगी और green को की बात करें इसकी स्थापना हुईती 2004 में और इसका headquarter जो है हाइत्रबाद में है अगर हम starting के 4 के बात करें तो पहले सबसे बड़ी economy है US की then China उसके बाद third place पे है जपान और Germany जो है फ्रेंटस में जो है fourth place पे है और साथी में ध्यान लेगेंगे भारत जो है कौन से place पे आ गया है fifth position पे next question है which company has unveiled इंडिया's first LNG-fueled green truck सही answer है blue energy motors के द्वारा भारत के पहले LNG इंधन वाला जो green truck है इसका अनावरन किया गया है और minister की बात करते हैं तो minister में ध्यान रखेंगे नितिन गटकरीची के द्वारा जो है इसको इसका inauguration किया गया इस truck को manufacturing किया गया है पूने के पास में चाकन एक जगा है जहां पे इसने manufacture किया गया अगला question है the union government has decided to rename the historic राजपत and central vista lawns in the national capital Delhi as dash तो जो राजपत है डेली में जो central vista lawn है इसका नाम change करके अब किया गया है इसका नाम करतव्य पथ फेंग्स यहां पे अगर हम बात करें के राजपत तो राजपत को जो है Kingsway के नाम से जाना जाता था जब British school चल रहा था उस दौरान next question है dash has successfully demonstrated a new technology with inflatable aerodynamic distillator तो किसके द्वारा इसका सफलता पूर्वक production किया गया है correct answer है friends इसरों के द्वारा इसका सफलता पूर्वक परेक्शन जो है वो किया गया है ध्यान लखेंगे जो ID है यह game changer है multiple applications के लिए जितने भी future missions होंगे चाहिए वो Mars को लेके हो वीनस को लेके हो तो काफी जादा यह game changer रही का इसका successfully जो परेक्शन किया गया उसमें rocket use किया गया है रोही ने rocket use किया गया और कहां से किया गया तो केरला से किया गया है बात करें friends इसरों के तो इसरों के सापना 15 August 1969 को ही headquarters का मिंगलूरू में है और इस ताइम पर chairman का नाम है S. सोमनाथ अगला question है who inaugurated Nalsa Center for Citizen Services at Jaisal Mayor House in New Delhi नई दिल्ली में Jaisal Mayor House में नालसा के नागरिक सिवा केंदर का उदगाटन किस ने किया? correct answer है justice उते उमेश ललिट जी के द्वारा इसका उदगाटन किया गया है जो society के weaker section से उनको free legal service प्रोवाइट करने के लिए ही इसको शुरू किया गया है सेंटर को next step which scheme has been announced by Prime Minister Narendra Modi ji on the occasion of National Teachers Day तो उस योशना का नाम बताना है तो उस योशना का नाम है PM श्री योशना कोशन ध्यान रखेंगे कि नरेंदर Modi ji के द्वारा जो है इसकी announcement की गई है PM श्री का मतलब है प्रधान मंत्री schools for rising इंडिया योशना इसमें स्कूलों को upgrade किया जाएगा उसके development की और जो है वो ध्यान पिया जाएगा तो 14,500 स्कूल से भी जादा स्कूलों को upgrade किया जाएगा next है who will inaugurate दिक कर्तव्य पत on 8th September तो कर्तव्य पत का जो उद्गाटन है वो किया गया है नरेंदर मोदी जी के द्वारा और यह साती में देखे इनके इनके इनोंने जो है वो नेता जी शुभास जंदर बोश्टी की जो statue है इंडिया गेट पर उसको भी जो है अन्वील किया है किस किस ने किया है यह ध्यान ओफिट्स 3D printed rocket engine तो कौन सी कमपनी ने 3D printed rocket engine के design और निर्मान के लिए अपना पहला patent हासिल किया है तो कमपनी जो है उसका नाम है अगनिकुल कॉस्मोस तो इनके अगनिलेट जो rocket engine है उसके लिए ही उनको यह जो patent का reward है उस company को दिया गया है अगनिकुल कॉस्मोस की बात कर तो इसकी सापना हुई 2017 में headquarter जो है वो इसका chain नहीं में है और CEO का नाम है श्रीनात रवी चंदरन next step which union minister will inaugurate a three day conference called monthan in Bengaluru तो शेहर का नाम भी याद रखेंगे तीन दिन की यह conference रही जिसका गाटन किया गया नितिन गटकरीची के त्वारा इनके पास में road transport और highway में जो mantra ले है वो इनके पास में है और यह monthan नाम दिया गया है इस conference को ministry of road transporter highway ने इसे organize किया इसकी theme भी रखेंगे जो थी ideas to action towards a smart sustainable road inframobility and logistics ecosystem अगला question है dash has launched the country's first national electric freight platform जिसको नाम दिया है e-fast India तो इसे किसने launch किया है सही answer है नीती आयोग ने इसे launch किया है e-fast की full form है electric freight accelerator for sustainable transport तो किसके दोरा याद करेंगे नीती आयोग नीती आयोग के सापना 1st January 2015 को हुई headquarters का न्यू डेली में है चेयर परसन है नरेंद्र मोदी जी और नीती आयोग के CEO है परमेश्वरन अयर Next question है on which river बिहार Chief Minister नितीश कुमार has inaugurated India's longest rubber dam जिसको नाम दिया है गयाजी डाम तो गयाजी पांद का जो उद्घाटन है ये फालकु रिवर पे किया गया है और नितीश कुमार जी के दोरा किया गया है ये दोनों बाते ध्यान रखनी है ये 411 मीटर लंबा है और 3 मीटर ये ऊचा है लगवग 312 करून उपे के लागस्ति इसको बनाया गया है इंडिया को इंडिया को इंपोर्ट करता था लेकिन अब इंडिया में ही इसका प्रड़क्शन किया जाएगा तो इंडिया को इंपोर्ट करने के ज़रूरत नहीं पड़ेगी वेर हैस ती इंडियान आर्मी और एएरफोर्स जॉइंटली ओगनाईज्ट जॉइंट एक्सराइज जिसका नाम है गगन स्ट्राइक 2022 तो इंडियन आर्मी और एयर फोर्स ने मिलकर इसे और्गनाईस किया कहां पर किया तो आंसर हो जाएगा पटियाला पंजाब में तो इसका दिखिये में उदेशे वही है कि जमीनी बलो के जो मशीनी करस्ट तंबो के साथ हेलिकॉप्टर के दोरा सटीक महारक शमता का इसमें प्रदर्शन किया गया तो इस टाइम पे भारत के जो सबसे रिचेस्ट मैन है उनका नाम है फ्रेंड्स गौतम अडानी अडानी गुरुप के ये ओनर है और ये वर्ड की बात करें फॉप्स की जो अभी लिस्ट आई थी उसके अकॉर्डिंग ये वर्ड में सेकंड प्लेस में है आफ्टर एलन मस्क तो ये पॉइंट भी इंपॉर्टेंट रहेगा फ्रेंड्स फ्रेंड्स गाए फ्रेंट नरींदर मोदीजी के द्वारा इसका शुभारंब किया गया है और चीता इसको आपको पता है नामीबिय से लाया किया है इस इस फूर्ट टाइम के चीता को रिंट्रड्यूस किया गया है जबसे वो डिसपीर हुए थे 1950 से उसके बाद पहली पार चीतास को री इंटोड़क्श एक तरीके से लाया दुबारत से देखिए चीतास को लेके आये जा रहा है कहां से नामीबिया से टोटल आठ जो हैं वो चीतास नामीबिया से कुनो नैशनल पार्क में लाए गए है PM Modi will inaugurate International Dairy Federation में उसके बाद अब जो है International Dairy Federation World Dairy Summit जो है इसको किया गया है और उसको PM Modi जी ने इसको organize किया लगबग इसमें 1500 participants 50 countries से उन्होंने इसमें participate किया और इसे organize किया गया at India Expo Center and Mart Greater Noida में Which of the following has collaborated with the Indian Army for implementing a CSR project to coach and mentor less privileged girl students in Cargill तो इसके लिए दिखे जो समझोता हुआ है वो किया है collaboration हिंदुस्तान Petroleum Corporation Limited के साथ मिलकर जो है इसके लिए partnership और collaboration किया गया Which paramilitary force first female camel riding squad is being deployed along the India-Pakistan border भारत-Pakistan सीमा पर किस अर्ध सैनिक बल की पहली महिला उट सवारी दस्ते को तैनात किया जा रहा है answer है BSF यानि Border Security Force तो इस जो square है ये पूरे word में ऐसी पहला जो है वो square है इध्यान लखेंगे और जो India-Pakistan का border है राजिस्तान गुजरात की तरफ से वहाँ पे से deploy किया जाएगा BSF की बात करें इसके सापना 1965 में हुई डारेक्टर जनरल है पंकच गुमार सिंग और इसका headquarter है न्यू डेली में Ministry of Port Shipping and Waterways will build a National Maritime Heritage Complex तो इंडेस्वेली सिविलाइजेशन की कौन सी जगा है जहां पिस complex को का निर्माण किया जाएगा तो उस place का नाम है Lothal Research in India तो question में पूचा है भारत में quantum computing कौशल विकास और रनुसंधान को आगे बढ़ाने के लिए किस IIT के साथ में जो है partnership करी गई है सही answer है IIT Madras is the right answer In which city the two-day National Defense MSME conclave and exhibition is being held दो दिन का National Defense MSME conclave जिसका आयरजन कहां पे किया गया सही answer है और इसमें कुछ defense equipment जैसे की T-90, BMP-2 tanks R3 guns, अलग-अलग type के sniper, machine guns इन सभी को display किया था इस exhibition में Which edition of Japan India Maritime Exercise 2022 was hosted by Indian Navy और इसकी शुरुवात कहां हुई Bay of Bengal में तो कौन सा edition हुआ Jimix का सही answer है देखे अभी हाली में हुआ है इसका 6th edition इंडिया Navy case में 3 जो ships है उनके द्वारा participate किया गए जिसमें है सयात्री एक multi-purpose tail frigrate है anti-sum marine warfare corvets जिसमें से कदमत और cover रगती है इस पार Jimix के 10th anniversary mark की गई और जो Jimix exercise इंडिया जापान के बीच में 2012 में शुरू की गई थी which country will host the G20 leader summit at the level of head of state and government of तो कौन से देश राष्टर ध्यक्षो और साशन ध्यक्षो के सतर पर G20 leader summit की मेजवानी करेगा तो इसकी मेजवानी friends करेगा India is the right answer कौन से IIT ने sign किया है एक pact University of Sydney के साथ to address international energy challenge तो इसके लिए जो pact sign किया है IIT मदरास नहीं University of Sydney के साथ मिलके किया है यह जो partnership पहना इसमें देखिए एक तरीके से joint funding होगी चार research projects के लिए Dash has announced the launch of its first high throughput satellite broadband internet service in India तो इसके announcement किसके द्वारा की गई तो Hughes communication ने जो है इसकी announcement करी है यह जो service होगे ना देखिए जो service नहीं offer करेंगी कि जो satellite internet है जो भी remote location से वहाँ पे satellite internet के लिए एक तरीके से offer किया चाएगा वहाँ पे अच्छे सुविधा प्रदान करेंगी के लिए और इस रोगी जो satellite इसमें यूज़ोगी वो है Gset 11 और Gset 29 satellites को यूज़ किया जाएगा which is become the first clean sujal pradesh of India भारत का पहला स्वच्छ सुजल प्रदेश कौन सा बन गया है सही answer है अंडमा निकुबार आइलेंड जो जल शक्ती मिनस्टर है गजेंदर सिंग शेखावत उन्होंने डिकलेर किया है अंडमा निकुबार which person और राचल प्रदेश में जो कीबितू सैन्या गयारिसन है इसका नाम बतलकर जनरल विपिन रावत जी के नाम पर रखा जाएगा जनरल विपिन रावत जी जो है भारत के पहले CDS ते याद रखेंगे which company has collaboration collaborated with मेती स्टार्टप हब to launch a program to support and accelerate XR technology startups across India तो कौन सी company ने मेती स्टार्टप के साथ में collaboration किया है सही answer है Meta और Meta जो है वो Facebook का ही नया नाम है यह जो collaboration है यह governments के जो efforts है skilling और emerging future technology को लेके उसी का ही एक part है who virtually inaugurated and laid the foundation stone for various projects of the Gujarat government worth 1200 करोन रूपीज इन गांधी नगर तो इसको inaugurate किसके द्वारा किया गया तो friends हमारा सही answer है Amish शहाजी के द्वारा inaugurate किया गया तो पिशले साल देश में अगर बात करें total जो foreign investment हुआ था उसमें गुजरात के हिस्तेदारी जोगी सबसे जादा थी 57% Which year has been announced as the International Year of Millets by the UNGA United Nations General Assembly ने किस year को International Year of Millets के तोर पर डिक्लेर किया है तो year कौन सा है 2023 बात करें friend United Nations General Assembly के तो इसके सापना 1945 में होई और इसका headquarter जो है वो New York United States में है President कसाबा को रूसी अगला question है Who has inaugurated Ramakrishna Missions Awakening Program for Students of Class 1st to 5th तो जो जागरती कारिक्रम है इसका उद्घाटन किस ने किया है Education Minister धर्मेंदर प्रधान जी के तोर आ इसका उद्घाटन किया गया ये एक initiative है जोकि ensure करेगा overall personality development बच्चे की और इसमें NEP 2020 जो philosophy उसको use किया जाएगा Ramakrishna Mission के सापना 1897 में हुई और इसके जो founder थे वो थे friend Swami Vivekanand Next question है हमारा Dash has released a new digital publication BLOE Patrikha to establish direct communication with booth level officers तो जो BLOE Patrikha है इसको जारी किस के तोरा किया गया Election Commission of India के दोरा में इसका उदेश है यह है कि देखे जो booth level के officers है उनके साथ direct communication करने के लिए ही इसे stabilize किया गया है Election Commission of India के सापना 25th of January 1950 को ही headquarter जो है इसका New Delhi में है जो पहले Chief Election Commissioner थे भारत की उनका नाम था सुकुमार सीन और करंट में Chief Election Commissioner है Rajiv कुमार Which company has signed an MU with Sports Ministry for the Development of Sports in India Correct answer है NTPC Limited ने Sports Ministry के साथ में एक MU sign किया ताकि इंडिया में जो स्पोर्ट से उसके development की तरफ और भी ज़्यादा ध्यान दिया जा सके Next question है At which lake in Kashmir the Indian Navy has revived the naval training area to provide training to NCC cadets कौन सा area है जिसको revive किया यानि फिर से जो है इसे पुनरजीवित किया गया है answer है Manasbal Lake तो इंडिया ने ने रिवाइब किया है naval training area at Manasbal Lake in Kashmir गांदिरबल district after 33 years तो 33 वर्षों के बाद जो है यहां भी फिर से training provide की जाएगी around NCC 100 NCC cadets को जो है वो इस training camp में वो पार्टिसिपेट करेंगे who has become the oldest Indian to cross the North Channel between Northern Ireland and South Western Scotland तो यह जो North Channel है इसको पार करने वाले सबसे उम्र दराज जो भारतिय बने है उनका नाम है Elvis Ali हजारिका इन्होंने देखे 14 गंटे 38 मिनेट में जो है इस achievement को हासिल किया है अगला question है which of the four nine union minister has launched the dashboard of the department of science and technology तो किस केंदर मंत्री ने DST का जो dashboard है इसे launch किया है सही answer है Dr. Jitendra Singh Ji के दोरा इसे launch किया गया है यह जो dashboard देखे इसको use किया जाएगा effective implementation of project, scheme, scholarship, fellowship तो एक तरीके से इसको implementation उसका ensure करने के उदेश्चे से ही इसे launch किया गया है Next is which durdarshan series has been launched by the US Agency for International Development and UNICEF तो इसके लिए जो durdarshan series को launch किया गया है उसका नाम है दूर से नमस्ते Which company has signed an MU with Indian Institute of Science to promote research and development in the area of energy तो energy के एरिया में research और development को promote करने के लिए कौन सी company ने Indian Institute of Science के साथ मिलकर एक MU sign किया है तो company का नाम है Shell India यह जो partnership पूरा focus करेगी कि green house to gas emissions से उसको कम किया जा सके और decarbonization को promote करें Which IIM has signed a pact with the Indian Institute of Corporate Affairs to collaborate on offering long term joint courses तो इसके लिए कौन सा IIM है जिसने एक pact sign किया है Correct answer है IIM जम्मो के द्वारा जो है एक pact sign किया गया है अगला question है Who among the following ministers has presented inspire awards to 60 startups तो friends किस मंत्री ने 60 startups को inspire जो पुरुषकार है वो प्रदान किया है Correct answer है Dr. जितेंद सिंह के द्वारा जो awards है मुद दिये गए है और इस award को institute किया गया by the Department of Science and Technology Next question है Which of the following union minister has launched a 15 day blood donation drive on the occasion of Prime Minister Modi's birthday तो यह जो blood donation drive है इसको शुरू किया है मनसुक मांडियाव्यजी ने इनके पास में कौन सी ministry है याद रखेंगे health ministry है और एक October तक यह program पूरा चला था इसमें around 87,000 से भी जादा लोगों ने एक दिन में जो है blood donate किया जो कि एक word record भी बना which city has been named as a foster tourism and cultural capital of SCO for the year 2022-23 तो वरानसी इंडिया को पहली परिटन और सांस्कतिक राजधानी के रूप में नामित किया गया है और SPU की बात करते हैं तो इसके stabilisement 2001 में हुई headquarters का बीजिंग चाइना में है Secretary General का नाम है Zhang Ming The Indian and US Coast Guard held a joint exercise जिसका नाम हमें बताना है तो यह इंडिया US Coast Guard के पीच में हुई और इसका नाम है अभ्याद 0122 यह जो अभ्याद से इसमें focus किया गया है enhancing intraperability तो maritime जो search and rescue का field है वहाँ पे किस तरीके से हम अंतहक क्रिया शीलता को बढ़ा सके इसके उपर पूरी तरीके से यह exercise केंद्रित रही At which place the Indian army has activated the satellite based internet service किस स्थान पर उग्रह आधारित internet सेवा को सक्रिय किया गया है तो स्थान का नाम क्या है Shia Chin सिया Chin की बात करते है तो यह world का highest battlefield है जहाँ पे satellite based internet service को activate किया गया है In Ladakh who inaugurated the Cargill International Marathon तो Ladakh में कारगill अंतराश्टे Marathon का उदगाटन किस ने किया सही answer है Manoj Pandey के दवारा इसका उदगाटन किया गया Prime Minister Narendra Modi ji has named a four year old female cheetah from Namibia तो अभी Namibia से कुरो National Park में जो cheetahs लाए गए है उसमें एक female cheetah है जिस जो चार साल की है उसका नाम क्या रखा गया है तो यहाँ पे correct answer हो जाएगा उसका नाम रखा गया है तो टल जो बात करें eight cheetahs को लाया गया जिसमें five female है और तीन जो है उसमें male cheetah है last जो भारत में cheetah देखा गया था 1942 में देखा गया था और इस ताइम वापस से देखे उनको दुबारत से जो है cheetahs की जो species उसको भारत में और भी आगे बढ़ाने के लिए ही नामीबिया से चीतास को लाया गया which union minister has launched the scale application scale की full form है skill certification assessment for leather employees इस application को धर्मेंदर प्रधान जी के द्वारा जो है launch किया गया है इसको develop किया गया है leather skill sector council के द्वारा महराष्ट की सरकार ने जो है दौलताबाद फोर्ट का नाम बदल कर क्या रखा है तो नया नाम जो रखा गया है अब देवगिरी फोर्ट रखा गया है जो दौलताबाद फोर्ट है न एक historic fortified citadel है जो कि देवगिरी विलेज महराष्ट में और अंगवाद के पास एक देवगिरी विलेज है जहां पर ये located है और ये यादव डाइनस्टी की पहले capital हुआ करती थी With which of the following ministries has ministry of agriculture launched convergence portal तो ministry of food processing के साथ क्रशी मंत्राले ने convergence जो पोर्टल है इसे launch किया है Food processing industry के जो minister है उनका नाम है पशुपती कुमार पारस With which of the following has NCC sign an MU to tackle the issue of plastic pollution तो National Cadet Corp ने जो MU sign किया है वो किया है UNEP के साथ मिलकर टाकि जो plastic pollution है उसे निप्टा जा सके और National Cadet Corp और UN Environment Program ने MU sign किया in the President of Defence Minister राशना से और कहां पर किया गया New Delhi में Who hosted the G4 meeting of foreign ministers in September 2022 तो विदेश मंत्रियों की जो G4 बैठक है इसकी मेजवानी किसके द्वारा की गई Dr. S. J. Shankar जी ने इसकी मेजवानी करी और इस meeting के जो अध्यक्षिता है इस South Africa के जो Minister है Dr. Naledi Pandor उनके द्वारा की गई इसकी अध्यक्षिता यह उन्होंने से होस्ट किया Which of the following company has been given the Maharat Company status by the Union Government तो महारतन कंपनी का जो दर्चा मिला है वो R.E.C. Limited को जो है वो दिया गया है और R.E.C. जो Limited कंपनी है इसकी सापना 1969 में हो थी पावर मिनिस्ट्री के अंडर में ही वोक करती है Where will the world longest extra-dosed single-span bridge be built? Correct answer है हिमाचल प्रदेश में जो काल का शिमला नैशनल हाइवे है वहाँ पे दुनिया का सबसी लंबा प्रत्यार पर सिंगल-span bridge जो है बनाया जाएगा In this city, Vice President जगदीब धनकर has inaugurated the third edition of लोक मन्थन प्रोग्राम ये इसका तीसरा edition होगा जिससे गवाहाटी में जो है inaugurate किया गया Vice President जगदीब धनकरची के द्वारा इसकी जो theme रखी गई वो यादकें के लोक परंपरा इट मींस लोक ट्रडिशन अगर हम इससे पहले दो जो लोक मन्थन उनकी बात करें तो पहला edition launch हुआ था 2016 में जिसमें देश कला पर फोकस किया गया दूसरा edition हुआ था 2018 में जिसकी theme रही थी बारत बोध, जन गर्मन और तीसरा edition कहां पर गुवाहाटी में हुआ Which of the following countries Asia's largest importer of palm oil accounting for 15% of global imports सबसे जाधा इशिया का ताड की तेल का जो सबसे बड़ा आया तक देश है वो कौन सा है तो सही आंसर है इंडिया Inner Delivery ने announcement करी है कि वो install करेंगे real time train information system को जो भी locomotives और trains है वहाँ पे अब बताना है कि किसके साथ collaboration करके इसको develop किया गया है तो इसका जो correct answer है वो है friends इसरों के साथ जो है बो मिलकर इसे जो है develop किया गया है और इसमें एक तरीके से जो train है उसको track किया जा सकेगा उसकी location उसकी speed को which of the following union minister has launched a two day virtual conference जिसको नाम दिया है symphony तो इससे जी किशन रेड़ी ची के द्वारा उन्होंने इसका शुभारंब किया है और इससे ये दो दिन को जो है वो conference हुआ था जिसको develop किया गया ministry of जिसको organize किया ministry of development of north eastern region world tourism day के अवसर पर जो है इसे organize किया गया था who will inaugurate the eastern and north eastern zones dairy cooperative conclave जिसका inauguration किया गया गंगटोग सिक्कीम में तो अमेशा जी ने जो है इसको इसका उदगाटन किया और सिक्कीम की वाद करें तो capital है गंगटोग चीफ मिनिस्टर है प्रेम शिंग तमंग और गवर्नर है गंगा प्रसाद Housing and Urban Affairs Ministry ने launch किया है स्वच्च टॉइक अथोन इसके दो knowledge partner रही एक था Center for Creative Learning और दूसरा knowledge partner जो रहा वो है IIT गांधी नगर Housing and Urban Affairs Ministry ने स्वच्च टॉइक अथोन को launch किया एक unique competition है जिसमें involved किया गए कि जो waste है उससे toys को बनाया जाए Who has inaugurated the Integrated Cryogenic Engines Manufacturing Facility of Hindustan Aeronautics Limited in Bengaluru तो friends इसको inaugurate किया है President Draupadi Murmuji ने इसको inaugurate किया और जो cryogenic engines से इनको ISRO के जो satellite launch operations से उसमें use किया जाएगा Which campaign has been announced by Union Minister Jitendra Singh to showcase the technological breakthrough and innovations तो इसके लिए जो campaign launch किया गया उस campaign का नाम रखा गया One Week One Lab Campaign Which Union Minister has launched indigenously developed AVGS 100LL जो कि एक special aviation fuel है और जो कि piston engine जो aircraft ने unmanned air vehicle है उनमें use किया जाता है इसे launch किया है किसने हरदीप सिंग पुरी जी ने इसे launch किया है ये जो fuel है इसे develop किया गया Indian Oil Corporation के द्वारा उनकी एक flagship refinery है वदूदरा जहां पे इसे launch किया जहां पे इसे develop किया गया है और इसे develop किसने किया है Ministry of Rural Development ने इसे develop किया है इसके तहर देखे जो selected कुए होंगे दो बार उनको measure किया चाहेगा एक pre monsoon और एक post monsoon NASA's Double Asteroid Redirection Test Mission successfully impact its asteroid target NASA का headquarter कहां पे है तो NASA का headquarter तो देखे Washington में है अभी इसने recently एक asteroid को जो है impact किया है तो अगर मालेचे कोई भी asteroid है जो earth की तरफ आएगा तो उसको ये पहले से ही क्या कर देगा उसको impact कर देगा तो इसका ही परिक्षण अभी हाली में किया गया अब हम करेंगे friends arbitries related कुछ important news फर्स्ट आदेके novel peace prize winner and the former Soviet leader इनका भी हाली मेंने धन हुआ इनका नाम क्या है मिखेल गौर्वचेव इनका नाम है और मिखेल गौर्वचेव 1985 में सोबियत जो communist party है उसके general secretary और country के जो हैं leader बने थे बी शेक अली इनका भी हाली मेंने धन हुआ he was a famous तो वो एक famous कौन थे historian थे यानि इतियासकार थे he was the general president of Indian history congress at its 47th session in 1986 the first Indian boxer to win medals at both the Asian and Commonwealth Games ये पहले Indian boxer थे जिनोंने Asian and Commonwealth Games दोनों में ही medal जीत था इनका हाली में निधन हुआ इनका नाम रहा था friends Birju Shah Renowned Carnatic Vocalist and the Padma Bhushan Awarded Dash Passed Away तो हाली में TV शंकर नारायन ची का निधन हुआ है अब यहाँ पे एक important बात भ्यान लखेंगे कि इन्हें पदम भूशन का मिला 2003 में तो ये year आपके लिए important बन सकता है Dash Britain's Longest Serving Monarch Passed Away बिटेन के सबसे लंबे समय तक साशन करने वाली जो समराड़ी इनका भी हाले में निधन हुआ इनका नाम था Queen Elizabeth II Charles III है इनको अब बिटेन का वो King बने है और Prince of Wales की बात करें तो William जो है वो Prince of Wales जो है उनको न्युक्त किया गया है ये कुछ important बाते ध्यान रखेगा Padma Awardee Professor Branch Basilal जो कि Former Director General थे Archaeological Survey of India के इनका भी हाली में निधन हुआ इनने किस एर Padma Bhushan received हुआ था तो इनने मिला था 2000 में Padma Bhushan से इनने सम्मानित किया गया था और Padma Bhushan इनने मिला था 2021 में उनकी Archaeology में जो उनका Contribution रहा उसके लिए The Justice with the shortest tenure as the Chief Justice of India सबसे कम समय तक का इनका कारेकाल रहा इनका नाम था Kamal Narayan Singh और अगर हम इनके कारेकाल की बात करती हैं तो देखिए सिफो सिफो यहाँ पे 17 दिन का जो है इनका कारेकाल रहा था जो की सबसे कम समय का था और ये 22nd नंबर के Chief Justice बनेते भारत के इनका भी हाली में निधन हुआ अकला Question है Former Indian Tennis Player and Davis Cup जो Captain है इनका भी हाली में निधन हुआ है और इनका नाम है नरेश कुमार राजो श्रिवास्तवा पास्ट अवे, he was a famous डाश तो अभी हाली में फ्रेंट्स इनका निधन हुआ ये famous क्या थे ये famous comedian थे Dash the Soviet Cosmonaut who set the record for the longest single stay in space तो अभी Soviet Antriksh यातरी जिनोंने Antriksh में सबसे लंबे समय तक एकल प्रवास का record बनाया था इनका निधन हुआ और इनका नाम क्या है वेलरी पोलियकोव तो इनका जो record रहा था वो था 437 days का space में रुकने का अगला question है the booker prize winner and the author of the best selling wolf hall trilogy इनका हाली में निधन हुआ इनका नाम है इनका नाम था Dame Hilary Mantle और ने दो बार देखी इनोंने booker prize चीता पहली बार 2009 में उनकी book wolf hall के लिए दूसरी बार उनकी इसी book का sequel आया था bring up the bodies तो 2012 में उनको booker prize मिला आगला question है आर्यदान मोहमद passed away recently at the age of 87 he was dash तो ये famous क्या थे तो ये famous politician थे जिनका भी हाली में निधन हुआ है और उन्होंने 1977 में केरल के luggage leisure assembly के जो निलामपूर seat है वो उन्होंने जीती थी तो friends इसी के साथ हमारी आज की video complete होती है जिसमें हमने आज किया सभी national news और जितनी भी arbitries यानि जो निधन हुए famous personalities के उनको हमने आज के इस video में cover किया तो second part हमारा complete होता है ऐसे ही आपको बाकी parts में मिलेंगे और PDF आप लोगों को telegram पर मिलेंगा description में उसका link दिया किया है आप लोग join जरूर करें thank you so much for watching this video you